जिन्दगी में सिर्फ पैसे कमा कर या पैसे बचा कर आप अमीर नहीं बन सके। अमीर बनने के लिए आपको अपने अंदर बहुत कुछ बदलना पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, रीडर्स बुक शम्मे आपका फिर से स्वागत है। अगर कोई लोटरी में पैसे जीत जाए और उसे अपने साथ रख ले, बचा ले, तो क्या वो आपके निगाहे में अमीर है? नहीं, क्योंकि वो पैसा आज नहीं तो कल उसके साथ नहीं रहेगा। अमीरी एक सोच है, एक नजरिया है, एक जीवन सहली है, और अब आपको अमीर बने रहने के लिए अमीरों की तरह सोचना पड़ेगा, खुद को इंप्रूफ करना पड़ेगा। इसी कारण वो आज विशुहर में सबसे ताकतवर देश है, दूसरी ताकत, रत्न, यानि की पैसो की ताकत का परतीग, इस कहावत में कुछ तो सच्चाई होगी, ये स्वडीम नियम याद रखो, जिसके पास स्वड है, वही नियम बनाता है, तीसरा धरपन, सीसा आत्म ज् इसार ये आत्म सम्मान बाकी दोनु ताकतों से उपर है, गरीब और माध्यम वर्ये लोग अक्षर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं, वो सुवय सुवय उठते हैं और नौकरी करने के लिए भागम भाग मचा देते हैं, बीना खुछ से ये पूछे कि क्या ऐसा करना समझ पैसे की समझना होने की कारण, ज्यादा तर लोग पैसे के डिरावनी ताकत को ये इजाज़ा दे देते हैं कि उन्हें काबू में कर ले, पैसा उन्हें कंट्रोल करने लगता है, इस समझ्या को ठीक करने के लिए अगर वो धरपड की ताकत का इस्तिमाल करते तो वो खुद से ये सवाल जरूर पूछते की क्या ऐसा करना समझदारी है, बहुत बार हम अपनी अंद्रोनी समझदारी पर भरोसा करने के बज़ाए भीड के साथ साथ चलने लगते हैं, कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि बाके सब भी ऐसा कर रहे हैं, सवाल पूछने के बज़ाए हम नकल करने लगते हैं अक्सर ना समझी अक्सर ना समझी के कारण हम वही दुहराने लगते हैं जो हमें सिखाया गया है और इस तरह से आपका विचार आपके घर आपका सबसे बड़ा एसेट्स है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेश है अगर आप ज़्यादा करज लेते दूसरी जरूरी बात ऐसा कहा जाता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए मौत से ड्रावनी चीज होती है फील्ड के सामने बोलना उन्हें एड्रेस करना मनोब वैग्यानिक कहते हैं कि बहुत सारे लोग कामन स्टेज़ पर बोलने से इसलिए डरते हैं क्योंकि ये डर होता है कहीं उनके बुराई होगी लोग उनके ऊपर हसेंगे वो अकेले रह जाएंगे लोग उनसे दूर हो जाएंगे सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही वो सबसे बड़ा कारण है जिस वज़ा से बहुत सारे लोग अपनी समस्या अपनी प्रावलोस को सॉल्व करने के नएने तरीके नहीं ढूरते बस भीर के साथ चलते चले जाते हैं इसलिए रॉबर्ट टीक योसाकी कहते हैं कि उनके रिच डैड की तरह ही उनके पूर डैड ने भी बहुत कुशिक खाया है और उनमें से एक जरूरी बात ये थी कि क्यों और किस तरह से जापानी लोग दरपन की ताकत को आइने की ताकत को सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंस देते थे क्योंकि जब इंसान आइने में खुद को देखता है तभी उसे सच्चाई का पता चलता है और ज़्यादा तर लोग खत्रा मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वो खुद से डरे हुए होते हैं ये किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में रिलेस साथ चलने में और पड़ोष्यों के नकल करने में ऐसो आराम की नकल करने में बहुत सारे दिकते आती हैं पैसों के समस्या पैदा हो जाती है वो उनका तरीका है वो उसे एफॉर्ड कर सकते हैं पर जब हम देखा देखी बिना सोचे शमझे नकल करना शुरू कर द restless आ कर दे बनिये कि पैसा आपका गुलाम हो वो आपके लिए काम करें तो मिलते हैं अगले चैप्टर में तब तक के लिए धन्यवाद